Hello friends, welcome to ojasvi English classes. तो फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो रहने वाला है lyric और आइडल्स के बारे में, ठीक है। तो poetry की ये forms हैं, मैं, मैं आपको सोनेट पढ़ा चुकी हूँ, एलेजी पढ़ा, एप, एपिक पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। और सोनेट, एपिक एंड एक और चीज़ हम, अ, डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ओड है ना, ओड भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हम lyric and idylls के बारे में पढ़ने वाले हैं फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाली हूँ, तो लास्ट तक आप वीडियो में बने रहिए, आपको सब कुछ बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि lyric क्या होता है और आइडल क्या होता है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो, अ, lyric क्या होती है सबसे पहले हम बात करते हैं। तो lyric is a short musical composition of Greek origin, ठीक है। देखिए ग्रीक लैंग्वेज से ही आई है lyric. तो lyric लायर से बना हुआ वर्ड होता है, ठीक है, लायर पे ये गाया जाता है। तो the lyric is short musical composition, ये एक शॉर्ट म्यूजिकल कंपोजिशन होता है, मतलब इसकी लेंथ ज़्यादा नहीं होती है, छोटा सा होता है। It was meant to be sung by a single singer to the accompany. Lyre के नाम से एक यहाँ पे हमारा इंस्ट्रूमेंट होता है जिस पे lyric को गाया जाता है, ठीक है। तो originally it was meant to be sung by a single, केवल एक सिंगर इसको गाता है, ना कि ग्रुप में, जैसे कि ओड में तो ग्रुप में डांस करते हुए गाते हैं, तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है, इसमें केवल सिंगिंग की जाती है, इसकी छोटा सा लेंथ इसकी ज़्यादा नहीं होती है। तो the term is now used for, uh, any fairly short new narrative, short new narrative, uh, poem presenting a single speaker. तो इसमें क्या है देखिए, the term is now used for any fairly, ये टर्म अब किस लिए यूज़ किया जाने लगा है, कोई भी सुंदर सी कोई पोयम है हमारी, है ना, छोटी सी, तो उसको हम lyric कह सकते हैं, जो केवल एक सिंगर के द्वारा यहाँ पे उसको कंपोज किया गया हो, सिंगिंग की, सिंग किया गया हो, ठीक है, तो उसी को हम यहाँ पे lyric कह सकते हैं। तो एक्सप्रेसेस अ स्टेट ऑफ, लेकिन इसमें एक कंडीशन है कि expresses a state of mind और a process of thought and feeling. ये एक फीलिंग को यहाँ पे एक्सप्रेस करती है या किसी थॉट को, है ना, या तो किसी व्यक्ति की कोई थॉट होती है या उसकी कोई थिंकिंग होती है, तो उस प्रोसेस को ये यहाँ पे माइंड प्रोसेस को यहाँ पे प्रेजेंट करती है lyric, ठीक है। तो lyric की करेक्टरिस्टिक क्या होती हैं, देखिए विशेषताएं क्या होती हैं lyric की। तो सबसे पहले हम कह सकते हैं कि it must be a short poem. सबसे पहली तो इसकी क्वालिटी यही है कि ये छोटी होती है, शॉर्ट होती है। सेकंड देखते हैं तो हम it must have musical quality, ठीक है, इसमें म्यूजिकल क्वालिटी होती है, मतलब इसको खाली नहीं गाया जाता है कभी भी, इसको म्यूजिक के साथ गाया जाता है, लायर के साथ। It must express any one single emotion, ये किसी भी एक सिंगल इमोशन को एक्सप्रेस करती है। कोई सोरो भी हो सकता है, सैडनेस का कोई टॉपिक हो सकता है या हैप्पीनेस का भी कोई टॉपिक हो सकता है, मतलब कोई भी एक इमोशन यहाँ पे एक्सप्रेस किया जाता है, सिंगल इमोशन की बात यहाँ पे हो रही है।
ठीक है, तो ये था हमारा lyric. अब बात करते हैं idyll की। Idyll क्या होता है? The origin of idylls also may be traced back to the short article composition of the Greek poet Theocritus. ठीक है, जो ग्रीक पोएट हमारे हुए हैं थियोक्रिटस, तो उनके द्वारा ये टर्म यहाँ पे ओरिजिन इसको जो है डेवलप किया गया है। तो इसका ओरिजिन ग्रीक है, शॉर्ट आर्टिकल कंपोजिशन होता है ये। तो he wrote small pictorial poems. तो ये जो, अ, थियोक्रिटस थे ये क्या करते थे, he wrote small pictorial poems on a variety of themes such as town. ये कुछ छोटी छोटी पोएम्स लिखते थे, पिक्टोरियल पोएम्स। कैसी थीम्स होती थी इनकी, जैसे कि टाउन, कोई टाउन है, सिटी है कोई, एंड कंट्री लाइफ के लिए, या फिर माइथोलॉजी एंड द पोएट्स। ठीक है, किसी पोएट के ऊपर भी, है ना, या फिर पोएट का खुद का अपना एक्सपीरियंस भी यहाँ पे ये शो कर सकते थे इन पोएम्स के अंदर। तो देखिए, they took, they took special interest in describing the simple life. यहाँ पे इसके अंदर ना सिंपल लाइफ को एक्सप्रेस किया जाता था। देखिए यहाँ पे पहले बताया जा चुका है कि टाउन लाइफ हो सकती थी, कंट्री लाइफ हो सकती थी, है ना, और किसी भी पोएट की अपनी कुछ, अ, इंप्रेशंस, एक्सपीरियंसेस हो सकते थे जो उसने गेन किए हैं पास्ट में, तो वो सब कुछ यहाँ पे एक्सप्रेस किया जाता है आइडल्स के अंदर। तो इसमें क्या होता है, इनोसेंट प्लेजर्स, यहाँ पे इनोसेंट चीज़ें होती हैं, and beautiful scenes of country life, जो कंट्री लाइफ के जो सुंदर सीन्स वगैरह होते हैं, अच्छे दृश्य यहाँ पे शो किए जाते हैं, as realistically and pictorially as possible, जितना मतलब संभव हो सकता है यहाँ पे चीज़ों को ना क्लियरली, बिल्कुल रियलिटी के साथ यहाँ पे प्रेजेंट किया जाता है। रियल सिचुएशन के बारे में यहाँ पे आइडल्स के अंदर, अ, प्र-, बताया जाता है। तो आइडल्स में often the idylls took the form of a pastoral painting. देखिए पास्टोरल एलिजी जो होती है ना वो भी सेफर्ड या सेफर्डेस के लिए यहाँ पे हम, अ, यूज़ करते हैं, लेकिन ये भी इसी टाइप की कुछ चीज़ें होती हैं, इसलिए यहाँ पे जिक्र किया गया है कि pastoral painting the simple life and pleasures of shepherds, जैसे कि पास्टोरल में यूज़ किए जाते हैं जो सेफर्ड्स होते हैं हमारे चरवाहे वगैरह, उनकी सिंपल लाइफ के बारे में पास्टोरल एलिजी में बताया जाता है। तो वही चीज़ें यहाँ पे देखिए, tending there are sheep and goats, और उनकी शीप और गॉट्स के बारे में यहाँ पे बताते हैं। तो वही चीज़ें सेम सेम सी मतलब यहाँ पे हैं, अ, आइडल्स के अंदर हैं। तो the Roman poet Virgil also adopted the same, uh, form in his eclogues और, अ, ब्यूकोलिक्स। ठीक है, तो वर्जिल जो थे ना, रोमन पोएट वर्जिल जो, जो थे, उन्होंने भी एडॉप्ट किया है इस चीज़ को अपने मतलब जो वो कंपोज किया करते थे उन चीज़ों के लिए उन्होंने भी आइडल्स का यूज़ किया है। ठीक है, जो उनकी एक्लॉग्स जो उनका वर्क हुआ है या फिर ब्यूकोलिक्स जो उनका वर्क हुआ है, तो इसके लिए उन्होंने आइडल्स को ही यहाँ पे यूज़ किया है इनमें। तो देखिए ये हमारी भाई छोटी सी वीडियो थी, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं था क्योंकि, अ, कई सारी मैं आपको पोएट्री की फॉर्म्स बता चुकी हूँ, तो ये छोटी-छोटी फॉर्म्स थी, इनमें ज़्यादा कुछ था नहीं, इसलिए मैंने, अ, दो को एक साथ लेके यहाँ पे प्रेजेंट कर दिया है। तो देखिए, अ, ज़्यादा इनमें प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, समझ गए होंगे आप इजीली। तो नेक्स्ट जो कुछ भी हमारा बचा है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में लेके आती हूँ। तो तब तक के लिए bye bye, good bye, thank you.